ये जो चिन्ह आकाश में है, क्या ये हमसे कुछ कहते हैं या क्या ये बताते हैं आकाश में रह के हमें? आज उसी को समझने की कोशिश करते हैं। पिछले वीडियो में भी मैंने चार आकाशीय चिन्हों के बारे में बताया था, जिसे आम बोलचाल की भाषा में राशि कहते हैं। आज उन चार चिन्हों के बाद जो आगे के चिन्ह आते हैं उनके बारे में समझाने की कोशिश करता हूं इस वीडियो में। पुराना वीडियो अगर नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, उसको देख लीजिए। राशियां, आकाश में वो छवियां जो हमारे मानवीय मस्तिष्क में कुछ तरंगे पैदा करती हैं। एक्चुअल में देखा जाए तो ये कोई आकार या आकृति नहीं है, ये आकाश में वो चमकते वाले सितारे हैं जिन सितारों को हमारे पूर्वजों ने एक आकृति में कन्वर्ट कर दिया। उन्हें जो चीज एकदम रिलेट होती हुई नजर आई, उन्होंने उस तरीके से इसको बना दिया और फिर उसी आकृतियों को हमारा नासा भी एक्सेप्ट करता है। आज कॉन्सुलेशंस के नाम से वही आकृति चल रही है। कहीं भेड़ है, कहीं तराजू है, कहीं शेर है, कहीं मछलियां हैं, कोई आधा इंसान आधा घोड़ा है। ये आकृतियां आकाश में 30 डिग्री का स्पान लेके रखी है। तो ये राशियां कहते हैं। राशियों के अंदर जो चमकने वाले सितारे हैं उन्हें कॉन्सुलेशंस या नक्षत्र कहा जाता है। कई बार कुछ सितारों का समूह होता है कॉन्सुलेशन के नाम पे, और कई बार कुछ सितारे एक या दो होते हैं जो मिलके एक राशि बना देते हैं। तो आज हम पांचवी राशि लियो राशि के बारे में इस वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं। लियो राशि शेर की राशि, स्वभाव में ना ये राजसिक राशि है, ये रूलर है, ये रूल्स बनाते हैं और हमारा जो गवर्नमेंट बॉडी है उस पे भी शेर का सिंबल यूज किया जाता है। तभी हम कहते हैं गवर्नमेंट को सपोर्ट लेने के लिए हमें अशोका पिलर नॉर्थ वेस्ट की डायरेक्शन में रखना चाहिए। जो नॉर्थ वेस्ट की डायरेक्शन है या जो अशोका पिलर है वो रिप्रेजेंट करता है कहीं ना कहीं लियो राशि को। अथॉरिटी की राशि भी है, नॉर्थ वेस्ट के साथ रिलेट इसलिए होती है क्योंकि हमें गवर्नमेंट से सपोर्ट लेना होता है, तो सपोर्ट भी हमारी गवर्नमेंट करती है। खैर वास्तु का इस पर ज्यादा इंटीग्रेट नहीं कर रहे। राशि के जो विषय में मैं कहना चाह रहा हूं, ये रूल मेकर लोग होते हैं जो रूल्स बनाते हैं। राजसिक और तामसिक दो तरीके से इनका दिमाग काम करता है। एक्शन में भी रहते हैं, लोगों को लेके भी चलते हैं और नियम कायदे कानून बनाते हैं, इसलिए समझदार भी होते हैं। तो ये मिला जुला सा असर है राशि का। फिर और आगे चले आते हैं तो हमारी छठी राशि साफ सफाई की राशि, वर्गो राशि कहते हैं इसको, कन्या राशि भी कहते हैं। आकाश में एक छोटी सी बच्ची का रूप लेके रखी है, एक छोटी कन्या का रूप इसमें दिखता है हमें।
देखा जाए तो ये लोग बहुत जानकार लोग होते हैं, बहुत इंट्रोवर्ट भी होते हैं, कहीं ना कहीं साफ सफाई बहुत ज्यादा पसंद करते हैं, हर चीजों को ऑर्गेनाइज करके रखते हैं और लोगों के साथ एक समस्थिति बना के रखते हैं। और फिर और आगे चले चलते हैं तो तुला राशि। तुला राशि हमारे कोर्ट को रिप्रेजेंट करती है। ये तौल की राशि है, बैलेंस स्थिति बनाने की राशि है। वीनस इसका लॉर्ड है, तो ये लोग भी बहुत खूबसूरत होते हैं, बॉडी में थोड़े स्लीक होते हैं, ये भी ज्ञानी हैं और साथ-साथ कर्म योगी भी हैं। ये कुछ कर्म को भी करना चाहते हैं। हमेशा एक वर्ड जो इनके दिमाग में चलता रहता है कि हमें बैलेंस की स्थिति बना के रखना है। और थोड़ा आगे चलते हैं तो आठवीं राशि बिच्छू की राशि। ये लोग थोड़ा तामसिक प्रकृति के होते हैं, लोगों को लेके चलते हैं और बैकडअप होते हैं ये राजसिक से, तो कहीं ना कहीं समय आने पे थोड़ा डंक भी मार सकते हैं। हिडन जो चीजें होती हैं उस पे इनकी बहुत रुचि होती है, जैसे काला जादू कहते हैं ना, इसमें ये बड़ा रुचि रखते हैं। जो भी चीजें धरती के नीचे, जो भी ताकतें धरती के नीचे हैं, उस पे इनका बड़ा इंटरेस्ट रहता है। ये खुद भी थोड़ा सा सीक्रेटिव होते हैं। देखा जाए तो अगर हमारी गवर्नमेंट बॉडी के साथ इसको रिलेट किया तो ये सीबीआई इंस्पेक्टर होता है, जो हर जगह पे जाके इन्वेस्टिगेट करता है, तथ्यों को जानने की कोशिश करता है, अंडर द टेबल क्या ट्रुथ है उसको जानने की कोशिश करता है। तो ये आठवीं राशि। अब नवम राशि की तरफ चल चलते हैं। नव नवी राशि जो है वो हमारी सेजिटेरियस राशि है। ये आधा इंसान आधा घोड़ा है और इसने एक तीर कमान पकड़ा है जो आकाश की तरफ पॉइंट करके खड़ा है। तो ये हमेशा टारगेट अचीव करने की बात करते हैं। ये टारगेट अचीवर ही हैं देखा जाए तो, और गोल सेट करने की बात करते हैं। ये कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ अपने लक्ष्य को लेके दिन भर सोचते रहते हैं और उस तक पहुंचने की कोशिश करते हैं। देखा जाए तो ये भी राजसिक प्रकृति के हैं, पर बैकडअप होते हैं कहीं ना कहीं सात्विक नॉलेज के साथ, और थोड़ा जल्दबाजी में रहते हैं। इनका पैर एक जगह टिकता नहीं, खाली भी बैठे रहेंगे तब भी पैर हिलाते हैं, जो मैंने देखा है। आप अपने स्वभाव के साथ मैच करने की कोशिश कीजिएगा। फिर बात आती है टेंथ राशि की। टेंथ राशि जो है वो माउंटेन गोट की राशि है। इसे हमेशा ऊंचाइयों तक पहुंचने की चाह रहती है और ये वो बकरी है जो पहाड़ों में पाई जाती है। तो ये धीरे धीरे पैर जमा के ऊंचाइयों तक पहुंचने का कार्य बहुत अच्छे से कर लेते हैं। किसी व्यक्ति को ग्रोथ नहीं मिल रही, समझना, किसी भी व्यक्ति को ग्रोथ अगर नहीं मिल रही या माने जो जॉब है उस पर प्रमोशन नहीं मिल रही, तो ये प्रमोशन की राशि है। एक्चुअल में किस खाने में पड़ी है, अगर उस जगह पे थोड़ा सा अध्ययन कर लिया जाए। अब बच्चों के खाने पे पड़ी है, अगर एक बात है फिफ्थ बॉक्स पे है टेंथ राशि, तो बच्चों के साथ अगर थोड़ा टाइम स्पेंड कर ले तो मुझे जो लगता है कई बार प्रमोशन ऐसी ही आ जाती है। इतना चमत्कार ही एस्ट्रोलॉजी, आगे जोड़ते चलेंगे। इसके अलावा हमारी इलेवेंथ राशि है एक्वेरियस राशि।
ये एक वो व्यक्ति है जो पानी पिला रहा है। अगर आप इसके प्रतीक को देखेंगे ना तो ये वो व्यक्ति है जो पानी पिलाता है। अब पानी किस स्थिति में पिलाना है देखा जाए तो ये लोग एनजीओ बहुत अच्छा फॉर्म कर लेते हैं। मुझे जो लगता है ये पहले जमाने के वो लोग हुआ करते होंगे जो वॉर के दौरान दोनों पक्षों को पानी पिलाते थे, जिनमें समस्थिति बना के रखते थे। ये देखा जाए तो सात्विक प्रकृति के हैं और पीछे तामसिक हैं, ये लोगों को लेके चलते हैं। और प्रतीक में भी पानी आ रहा है तो तमस कहीं ना कहीं इसके अंदर बहुत ज्यादा होता है। लड़ते नहीं हैं किसी से भी, सबको साथ लेके चलते हैं। फिर बारहवीं राशि, ये सर्च की राशि है। दो मछलियां हैं ना, कोई इधर देख रही है कोई उधर देख रही है, तो ये मछलियां हैं जो कुछ ना कुछ समुंदर में खोज रही हैं, तो ये भी पानी से रिलेट करती है। वाटर की ही राशि है, तामसिक राशि है और बैकडअप कहीं ना कहीं ये राजसिक स्वभाव के साथ है। थोड़ा सा लड़ना ये लोग जानते हैं। अब ये तो रही बारह राशियों के बारे में मैंने आपको बताया। पिछले वीडियो में चार राशियों के बारे में और इस, इस वीडियो में आठ राशियां कवर करने की कोशिश करी। अब आप इसे बॉडी पार्ट के साथ भी रिलेट कर सकते हो। जैसे एरीज राशि हो गया आपका ये हेड का पार्ट, टॉरस राशि हो गया आपके ये गर्दन का पार्ट और थोड़ा सा कंधा। फिर क्योंकि ये जिम्मेदारी कंधों पे लेते हैं ना, तो इसे ऐसे रिलेट कर सकते हो। फिर आपकी जेमिनाइन राशि आपके बाजू, ये जो दो हाथ है ना हमारे, और देखेंगे जब भी इस तरीके की बात होगी जो हमारे दो बॉडी पार्ट को कवर करती है, उस राशि का जो प्रतीक है उसमें ड्वेल चीजें होंगी। जैसे इसमें दो लोग हैं, अगर आप इसकी राशि के सिंबल को देखेंगे तो दो लोग इसमें मिलेंगे। फिर हम थोड़ा सा नीचे आ जाते हैं, कर्क राशि हमारे चेस्ट एरिया को गवर्न करती है, ये एक ही बड़ा पार्ट है तो वहां पर एक ही आपको चिन्ह दिखेगा। इसके अलावा हमारा जो लियो राशि है वो शेर की राशि है, वो हमारे हार्ट को गवर्न करती है, हमारे हृदय को गवर्न करती है। इसके अलावा जो वर्गो राशि है वो हमारे पेट के अंतड़ियों को गवर्न करती है, इसलिए ये लोग थोड़ा छुपे हुए रहते हैं। साफ सफाई पसंद है क्योंकि यही पूरा एरिया हमारे फूड को फिल्टर करता है और ऑर्गेनाइज करके कहीं तक पहुंचाता है। तो राशि बॉडी पार्ट के साथ भी एकदम अच्छे से रिलेट होती है। फिर और आगे चले चलते हैं तो तुला राशि हमारे हिप्स की राशि है जो बैलेंस बिठा के चलती है। जब हम बैठते हैं ना तो एक बैलेंस जैसा बन, बनाती है हिप्स हमारे, और चलते समय भी यही हमें एक समस्थिति, एक बैलेंस की स्थिति में लेके चलती है। तो ये भी तुला राशि जो है इस पे भी तराजू दो हैं, तो हमारे हिप्स भी दो हैं। फिर अब हम आगे बढ़ते हैं तो आठवीं राशि जो हमारी स्कॉर्पियो है वो हमारे प्राइवेट बॉडी पार्ट्स को रिप्रेजेंट करती है। सेजिटेरियस राशि हमारे थाइस के एरिया को रिप्रेजेंट करती है। जो टेंथ राशि कैप्रिकॉन है वो हमारे घुटनों के एरिया को कवर करती है। फिर हमारी इलेवेंथ राशि एक्वेरियस हमारे काफ्स के एरिया को कवर करती है और हमारी ट्वेल्थ राशि पाइसेस हमारे पैर के तलों को कवर करती है। जहां जहां दो बॉडी पार्ट आएंगे वहां वहां चिन्हों में डबल डबल है। जैसे कैप्रिकॉन में
आधी मछली आधी भेड़,
इसका मतलब वो जो घुटनों को रिप्रेजेंट कर रही है दो आकृतियां मिलके। तो इस तरीके से आप राशियों को समझने की कोशिश करें। आगे आने वाले वीडियो में मैं आपको प्लैनेट्स को कवर करा दूंगा। vastu guruji को ढेर सारा प्यार देने के लिए दिल से धन्यवाद। वीडियो पसंद आया हो तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। मैं चाहता हूं आप फेसबुक पे भी इसको शेयर करें अपने प्रोफाइल में। और आगे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।